पिछली क्लास में जो क्वेश्चन किया था कि जो अपोजिट डायरेक्शन में थे और सेम टाइम था, तो उस अवस्था में कितना कितने से ज़्यादा चलेगा। अब की बार उसने कहा है कि यदि एक गाड़ी ए से चलती है आठ बजे, एक चलती है बी से आठ बजे, इसकी चाल है 80 किलोमीटर प्रति घंटा और उसकी आपको निकालनी है। क्वेश्चन में आपको दिया गया है कि एक दूसरे को क्रॉस करने के बाद कि जब वो गाड़ी यहाँ आपस में मिल जाएंगी उसके बाद ये यहाँ तक पहुंचने में लगाएगी चार घंटे का समय, और ये गाड़ी इससे मिलने के बाद बाकी डिस्टेंस को ट्रेवल करने में लगाएगी नौ घंटे का समय। तो इसका सीधा डायरेक्ट फॉर्मूला होता है आपका, ये आपका हो गया एस वन स्पीड और इसको मान लेते हैं एस टू। जब आप इसका लेते हैं तो इसका टाइम है ये, तो ये आपका होगा टी वन और उसका टाइम ये है तो ये हो जाएगा आपका टी टू। और अब इसका जो फॉर्मूला है वो है S one S two is equal to T two और टी वन का अंडर रूट, क्योंकि जब इसके ऐसे क्रॉस करेंगे तो S two multiply T two तो डिस्टेंस के बराबर होता है। तो एस वन की स्पीड है आपकी अस्सी, एस टू की आपको निकालनी है, टी टू की वैल्यू है आपकी चार और इसकी वैल्यू है आपकी नौ। तो इसका करेंगे अंडर रूट, तो यह आ जाएगा अस्सी बटे एक्स और दो बटे तीन, इससे काटेंगे चालीस, तो x की स्पीड आ जाएगी 120 किलोमीटर प्रति घंटा। तो इसकी स्पीड आएगी आपकी 120 किलोमीटर पर आवर और इसकी जो स्पीड थी आपकी वो थी आपकी 80 किलोमीटर प्रति घंटा। ये फॉर्मूला आपको सिर्फ तभी लगाना है कि जब किसी एक पॉइंट पर मिलने के बाद वो वाली गाड़ी बचे डिस्टेंस को कितने समय में पूरा करती है और मिलने के बाद पहली गाड़ी बचे डिस्टेंस को कितने समय में पूरा करती है, तो उस अवस्था में लगाएंगे आप S one by S two is equal to T two by T one. Next है आपका कि एक हवाई जहाज 1500 किलोमीटर की दूरी को किसी निश्चित टाइम में ट्रेवल करती है, लेकिन एक दिन वह 30 मिनट देरी से उड़ती है और अपनी स्पीड के अंदर 250 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल को बढ़ा लेती है, तो वह समय पे पहुंच जाती है। तो आपको बताना है उस गाड़ी के या इस एरोप्लेन की चाल क्या होगी। तो मान लेते हैं जो टोटल डिस्टेंस आपका था 1500, तो इसकी स्पीड होगी आपकी x किलोमीटर पर आवर।
तो पहले इसकी जो स्पीड थी आपकी x किलोमीटर पर आवर है, उससे चलेगा 1500। फिर वो कहता है कि यदि उसकी चाल को 250 किलोमीटर प्रति घंटा बढ़ा दिया जाए तो उसकी नई स्पीड हो जाएगी x प्लस 250 किलोमीटर पर आवर। अब निकालना है आपको टाइम कि जो टाइम का डिफरेंस आता है वो आता है 30 मिनट देरी से पहुंचती है। तो हम पहले इसका निकालते हैं समय। तो पहला समय होगा 1500 बटे एक्स, दूसरा टाइम होगा 1500 बटे एक्स प्लस 250। टाइम का डिफरेंस है आपका 30 मिनट, तो इसको लिखेंगे 30 बटे 60 मीन्स एक बटा दो घंटे। तो ये भी टाइम है आपका, ये भी टाइम है और ये भी टाइम है। इस स्पीड से जब चलती है तो वो आधा घंटा कम समय लेती है। अगर हम इसका टाइम बराबर करें, ये टाइम इज इक्वल टू होता है, ज़्यादा स्पीड से लिया गया टाइम कम होगा तो उसमें हम हाफ आवर ऐड कर देंगे। तो अब दोनों की इक्वेशन बराबर है, दोनों का टाइम इक्वल है और अब यहाँ से हम x की वैल्यू कर देंगे फाइंड। तो इसको इधर लेके आएंगे, 1500 डिवाइड बाई x माइनस 1500 x प्लस 250 is equal to one by two. LCM लेंगे इसका x, x प्लस 250, x से x कट जाएगा, 1500 से इसकी मल्टीप्लाई करेंगे तो 1500 x प्लस 1500 मल्टीप्लाई 250 माइनस, अब इससे ये कैंसिल होगा तो माइनस का हो जाएगा 1500 x और इज इक्वल टू है वन बाई टू। अब ये है आपका प्लस का, ये है आपका माइनस का, तो ये आ जाएगा आपका 1500 मल्टीप्लाई 250 डिवाइड बाई, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स स्क्वेयर प्लस 250 एक्स और इज इक्वल टू है वन बाई टू। अब इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ से तो ये हो जाएगा आपका एक्स स्क्वेयर प्लस 250 एक्स इज इक्वल टू 1500 मल्टीप्लाई 250 और मल्टीप्लाई 2। पहले इन दो को मल्टीप्लाई कर लेते हैं, 500 और अब इससे कर दो, ये आ जाएगा। जब इसको यहाँ लेके आएंगे तो ये हो जाएगा आपका माइनस और यहाँ पे हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस दो सौ पचास x is equal to zero. अब बात आती है कि इनका जो डिफरेंस है वो होना चाहिए दो सौ पचास एक्स और ये होना चाहिए उसका, उसकी मल्टीप्लाई। तो यहाँ से इक्वेशन बनेगी आपकी एक्स स्क्वायर प्लस एक हज़ार एक्स माइनस में सात सौ पचास एक्स और माइनस ये इज इक्वल टू ज़ीरो। यहाँ से x कॉमन निकालोगे तो x प्लस एक हज़ार माइनस सात सौ पचास और x प्लस एक हज़ार, तो वैल्यू आपकी आएगी x is equal to minus एक हज़ार और x is equal to सात सौ पचास। तो जब भी जो स्पीड होती है वो कभी भी नेगेटिव में नहीं होती, तो इसको यहाँ पे छोड़ देंगे तो आपकी x की जो वैल्यू है वो आ जाएगी x is equal to सात सौ पचास किलोमीटर पर आवर। इसका मतलब इसकी जो एवरेज स्पीड थी वो थी सात सौ पचास। ये था आपका सॉल्यूशन। अब बात करते हैं इसको अगर सीधे तरीके से निकाले तो क्या करेंगे, आपको पहले ये इक्वेशन बनानी है और इक्वेशन के अंदर जो भी आपको ऑप्शन दिए गए हैं इसमें पुट करके देख लेंगे, जो भी इक्वल आएगा वही आंसर है। जैसे इसका आंसर होना चाहिए था पंद्रह सौ बटे x is equal to पंद्रह सौ एक्स प्लस दो सौ पचास प्लस वन बाई टू। तो एज्यूम करते हैं कि x की वैल्यू आपकी सात सौ पचास है, यहाँ रखेंगे सात सौ पचास, दो आएगा, यहाँ रखोगे सात सौ पचास तो एक हज़ार ये हो जाएगा one and one by two और वन बाई टू ये तो मिलके हो जाएंगे टू, तो टू इज इक्वल टू टू। तो इसको अगर शॉर्टकट आपको करना है तो इक्वेशन बना के जो ऑप्शन आपको दिए गए हैं उनको पुट कर लेंगे। क्वेश्चन ये था कि कोई हवाई जहाज पंद्रह सौ किलोमीटर की दूरी को किसी समय में तय करती है, यदि वो तीस मिनट देरी से उड़ती है तो समय पे पहुंचने के लिए उसको अपनी स्पीड के अंदर दो सौ पचास किलोमीटर पर आवर की स्पीड इंक्रीज करनी होती है ताकि वो समय पे पहुंच जाए। तो हमें बताना है कि उसकी जो नॉर्मल स्पीड थी वो पहले क्या थी। नेक्स्ट है आपका, इसके अंदर आपके दो क्वेश्चन होते हैं कि धावक के लिए कि जब एक बच्चा एक दूसरे बच्चे को क्रॉस करता है तो पहला प्रश्न आपको दिया जाएगा कि कोई डिस्टेंस है, इस डिस्टेंस को ट्रेवल करने के लिए वह इसको क्रॉस करता है, या तो पच्चीस मीटर से इसको हराता है या पाँच सेकंड से इसको हराता है।
तो आपको बताना है कि वो बच्चा अगर इस डिस्टेंस को ट्रेवल करता तो टोटल टाइम कितना लेता। अगले में रिवर्स दिया गया है कि एक बच्चा इस रेस को तीन मिनट में क्रॉस करता है, दूसरा करता है तीन मिनट बीस सेकंड में, तो वह इसे कितने दूरी से हराएगा। ये एक दूसरे के अपोजिट क्वेश्चन है। तो इस वाले पर्सन के अंदर जो हमने पहले किया था कि difference of distance and difference of speed time, अगर इनको आप डिवाइड कर देंगे तो आपकी जो एवरेज है वो स्पीड आ जाएगी यहाँ से। तो वो 25 मीटर की दूरी को तय करता है पाँच सेकंड के अंदर, तो उसकी स्पीड आ जाएगी 25 बटे पाँच, मीन्स पाँच मीटर प्रति सेकंड। पाँच मीटर पर सेकंड की स्पीड से वो भागता है तो उसको डिस्टेंस ट्रेवल करना पड़ता है एक किलोमीटर। एक किलोमीटर मतलब एक हजार मीटर। तो एक हजार मीटर को पाँच मीटर पर सेकंड की स्पीड से चले तो कितने टाइम में क्रॉस करेगा? तो वो करेगा 120 सेकंड के अंदर या 180 सेकंड प्लस 20 सेकंड। 180 का मतलब आपका तीन मिनट और 20 सेकंड। तो वो जो टोटल डिस्टेंस था उसने ट्रेवल किया था तीन मिनट और 20 सेकंड के अंदर, जबकि वह उस बच्चे को 25 मीटर या 5 सेकंड से हरा देता है। नेक्स्ट है आपका यही कि एक बच्चा किसी भी डिस्टेंस को ट्रेवल करता है तीन मिनट के अंदर और दूसरा करता है उसको तीन मिनट बीस सेकंड के अंदर, तो वह किस दूरी से उसको हराता है। <clears throat> तो इसको पहले सेकंड में कन्वर्ट कर लेते हैं। 180 सेकंड और 200 सेकंड। तो डिस्टेंस ट्रेवल वहीं करेंगे आपके 1000 के हिसाब से चलते हैं तो एक किलोमीटर की दूरी को तय करने में वह उसको कितने मीटर से हराएगा। तो एक बच्चा करता है 200 सेकंड में 1000 मीटर, तो एक सेकंड में वह क्रॉस करेगा 1000 बटे दो सौ, और आपको निकालनी है 180 की, तो 1000 बटे दो सौ मल्टीप्लाई में 180, तो ये हो जाएगा 900 मीटर। इसका मतलब जितने टाइम में वो पूरी रेस क्रॉस करता है उतने टाइम में पिछले वाला बच्चा करता है सिर्फ 900 मीटर, तो वह उसे 100 मीटर से हराता है।
तो ये था क्वेश्चन आपका ट्रैवलिंग के लिए, रेस के लिए। और नेक्स्ट क्लास में आपका होगा।